बहुत से लोग पूछते हैं कि दूध कब पिए, दूध पिए नहीं पिए, जूस कब पिए, लस्सी कब पिए। तो एक कॉमन सी सूत्र है कि अगर हम सभी लोगों इसको फॉलो कर सकते हैं कि अगर हम किसी को जूस पीना है तो उसका सबसे बढ़िया टाइम है सुबह का। छाछ लस्सी पीनी है दोपहर का सबसे बढ़िया टाइम है, और किसी को अगर दूध पीना है तो वो रात का सबसे बढ़िया टाइम है।
रात को सोने से पहले।
हाँ, रात को सोने से पहले, क्योंकि उस पर्टिकुलर टाइम पे उस चीज़ को डाइजेस्ट करने के एंजाइम मैक्सिमम होते हैं बॉडी।
सर आप दूध कह रहे थे, एक अलग ही टॉपिक हो जाएगा, मैं सो, सोच रहा हूँ उसे ब्रीफ में डिस्कस कर ही लें। दूध को लेके बहुत चर्चा चलती रहती है हमारे पॉडकास्ट पे भी, दूध है अच्छा है, दूध अच्छा नहीं है। आजकल बहुत सारे तरह के दूध आ गए हैं, आलमंड मिल्क और ये सोय मिल्क, और अभी नए आ गए हैं A two milk, A two घी, ये सब भी आ रहा है मार्केट में। तो ज़रा इस पे थोड़ी क्लैरिटी दो।
तो देखिए, दूध जो है ना वो आजकल उसके बारे में बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं। दूध अपने आप में प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है अडल्ट्रेशन जो होती चली जा रही है दूध के साथ, और वो अडल्ट्रेशन कंट्रोल करना आपके हमारे बस की चीज़ नहीं है। वो अडल्ट्रेशन कंट्रोल करना और जो अथॉरिटीज़ है उनके लेवल की चीज़ है। अगर दूध प्योर है, दूध अगर बढ़िया है, देखो हमने गाय को माँ का दर्जा दिया है। क्यों दिया है गाय को माँ का दर्जा? क्योंकि गाय जो है ना वो पहले अपने बछड़े के लिए दूध देती है और फिर हमारे लिए देती है, इसलिए हमने उसको माँ का दर्जा दिया है गाय को। तो ये दूध जो है पहले से लोग पीते चले आ रहे हैं, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि दूध हमें नहीं पीना चाहिए, लेकिन दूध के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एडल्ट्रेशन बहुत ज़्यादा हो रही है उसके अंदर, यूरिया बहुत ज़्यादा मिला हुआ आ रहा है दूध में, दुनिया भर की चीज़ें जो है उसमें मिली हुई आ रही है। अब जो वो प्रॉब्लम को सॉल्व करना जो है एक, एक जो है अथॉरिटी के लेवल का टास्क है, लेकिन एडल्ट्रेशन हो रही है दूध में, उसको रोकना ज़रूरी है, रुकनी चाहिए वो।
तो ओवरऑल दूध पीना ठीक है अगर प्योर दूध है।
प्योर दूध अगर मिलता है, अगर किसी का अपना मतलब गौशाला से मिलता है या वैसे आपका देखा वाला मिल रहा है तो बढ़िया है। पैकेट वाला दूध जो है वो नुकसान दे रहा है, पैकेट वाले दूध में बहुत सारी कमियाँ हैं। पहले के समय में वो पैकेट वाला दूध का इतना प्रचलन नहीं था, लोगों ने घर घर में गाय रखी हुई थी, तो उस समय दूध बड़ा फायदेमंद हुआ करता था।
सर ये भी हमने सुना है, ये भी थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, गाय का दूध ज़्यादा अच्छा है या फिर भैंस का दूध अच्छा है ह्यूमंस के लिए, आपकी इस पर क्या राय है?
नहीं, गाय का दूध डेफिनेटली बढ़िया है, अच्छा है, और गाय का दूध जो है वो इंसान के लिए या ह्यूमंस के लिए वो बेटर रहेगा as compare to any other form of milk. देखो डाइट जो होती है ना, आप डाइट आप, आपके तो दर्शक मेरे ख्याल पूरे ग्लोबली देखते होंगे सब लोग, है ना, तो डाइट जो होगी ना वो सबकी समान हो सकती है क्या? अगर मान लो कोई एक आपको राजस्थान गुजरात में देख रहा है और कोई एक आपको चेन्नई में देख रहा है, क्या डाइट सेम हो सकती है क्या?
दोनों की आबो हवा अलग है, हवा अलग है। एक जगह पे सूखी हवा है, एक जगह पे गीली हवा है। चेन्नई में गीली हवा है, राजस्थान, गुजरात में सूखी हवा है। तो जब हमारी भगवान ने इस तरह का प्रयोजन बनाया है कि सब जगह की हवा पानी अलग है तो डाइट सेम कैसे हो सकती है? तो डाइट हमारी कैसी होनी चाहिए बहुत ज़रूरी है जानना कि डाइट किस तरीके की होनी चाहिए। डाइट हमारी इंटरनेशनल डाइट नहीं होनी चाहिए।
इंटरनेशनल नहीं होनी चाहिए।
नहीं होनी चाहिए। इंटरनेशनल डाइट हो गई, जैसे हम जो खाते हैं यूरोपियन फ़ूड जो खा रहे हैं हम that is an international diet वो इंडियन डाइट नहीं है अमेरिकन फ़ूड खा रहे हैं अमेरिकन बर्गर खा रहे हैं चाइनीज़ नूडल खा रहे हैं।
इस बारे में तो हमने बात कर ली चलो ये तो अवॉइड करना है मिनिमम करना है अपनी डाइट में इन
पर सर जैसे
हाँ तो इंटरनेशनल डाइट नहीं होनी चाहिए।
चीज़ों।
पर ये भी इंटरनेशनल हुआ जैसे मूसली वगैरह होते हैं ये सब खाते हैं हम।
कॉर्नफ्लेक्स दूध में डाल के।
देखिए, दूध जो है वो एक अलग टॉपिक हो जाएगा, उसमें हम आते हैं दूध में कॉर्नफ्लेक्स से किस तरीके से लेना है। लेकिन दूसरा है कि हमें जो डाइट होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए? नेशनल डाइट होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? मतलब पूरे भारत की एक सिमिलर डाइट हो सकती है क्या?
नहीं।
नहीं हो सकती। Diet should always be local. Diet हमेशा लोकल होनी चाहिए कि किस तरह के जगह पे रह रहे हैं, हमें क्या उस हिसाब से खाना है, क्या उस हिसाब से हमारे बॉडी के लिए सूटेबल है। अब हो सकता है कि नारियल के तेल में खाना बनाना नीचे जो साउथ इंडिया के लोग हैं उनके लिए फेवरेबल हो, डैट पंजाब हरियाणा के लोगों के लिए हो सकता है सरसों का तेल फेवरेबल हो। तो ये सब diet should always be local, it should not be national, it should not be international. तो ये चीज का हमें बहुत ज्यादा ध्यान रखना है कि डाइट ऐसी हो जो जल्दी पच जाए। जो भी हम मैदा खाते हैं वो हमारे जाके जमा हो जाता है, मैदे को हम अवॉइड करें, चीनी को हम अवॉइड करें, ये हम बेसिक बेसिक चीजें जो विकृत रूप है डाइट का उसको हम जितना मिनिमाइज कर पाए वो उतना अच्छा है।
हम्म। अच्छा सर ऐसा भी हमने सुना है कि हर टाइम मतलब पहले ऐसा होता था कि हर मौसम के हिसाब से रोटी का आटा भी अलग होता था। कभी लोग बाजरे की रोटी खाते थे कभी किसी और चीज़ की रोटी खाते थे। आटे की रोटी हमेशा नहीं चलती थी। तो ऐसा है कि आटा भी चेंज करते रहना चाहिए?
हाँ बिल्कुल, आटा जो है अगर हम आटा भी चेंज करते रहें, आपने देखा होगा रोज एक नई रिपोर्ट आ जाती है कि आज इस तेल के बारे में आप देखेंगे कि ये तेल अच्छा है, फिर महीने बाद न्यूज़पेपर में दूसरी रिपोर्ट आती है वो कहती है कि ये तेल नहीं ये तेल अच्छा है। ऐसे ही ना कार्यक्रम चलता रहता है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हम ऑयल को, आटे को हम चेंज करते रहें थोड़े थोड़े टाइम में। पहले बहुत सारे ऑप्शंस हुआ करते थे, अब बहुत सारे ऑप्शंस उस तरीके से नहीं है। इसीलिए आप देखेंगे कि मतलब इतने हॉस्पिटल, इतनी इमरजेंसीज भी नहीं हुआ करती थी जितनी अब हो रही हैं। तो अगर हम डाइट को सही कर लेना तो हमारे काफ़ी हद तक चीज़ें जो है वो बीमारियों को कंट्रोल में किया जा सकता है।
सर एक बार वो भी बता दो टाइम कि कैसे कैसे खाना चाहिए किस किस time heavy meal light meal.
देखिए क्या होता है कि अभी जो भी हैवी मील हमें खानी है वो हम ब्रेकफास्ट के टाइम पे खा लें। सूर्यास्त के बाद बाद जो है आयुर्वेद में लिखा है कि हमें कुछ नहीं खाना होता। और हम क्या कर रहे हैं आजकल हम उल्टा करते हैं, हम जो हमारा मन करता है वो हम रात को खाते हैं। अब तो हम फ्री हो गए, अब हम चलो रिलैक्स करते हैं, अच्छा सा खाना हमने ऑर्डर करा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे और वो आ गया और हमने खा लिया और फिर हम खा के सो गए। वो खाना कहाँ गया? वो खाना तो पूरी रात पेट में ही पड़ा रहा, वो डाइजेस्ट तो हुआ ही नहीं। और वो ही कारण बनता है बहुत सी बीमारियों का आने वाले समय में। तो जो भी आपका खाने का मन है, आपने जो भी हैवी खाना है, कुछ इस तरीके खाने का मन है, तो आप सुबह के समय खा लो उसको। मॉर्निंग टाइम में वो फिर डाइजेस्ट हो जाएगा आपका। और रात को वो बताते हैं कि सुबह आप राजा की तरह खाओ, दोपहर को मनुष्य की तरह खाओ और रात को आप भिखारी की तरह खाओ। कम से कम कम से कम खाओ, जितना कम हो सके। तो अगर आपने ये सूत्र समझ लिया कि सूर्यास्त के बाद कुछ नहीं खाना, तो काफी हद तक हमने चीजें जो है वो कंट्रोल कर ली।